हलो एवर्यों यह वेलकम टो बेस्ट नोस टूटोरियल इन दिस वीडियो वी वी टॉकिंग अबाउट असुटेबल बोई जो यह वर्क है असुटेबल बोई आप लोग जानते हैं कि यह लिखा गया है विक्रम सेट के द्वारा विक्रम सेट इंडियन नॉवलिस्ट है और स साथ पॉइट भी हैं उनका जो जन्म हुआ था ओर ट्वंटी जून 1952 को हुआ था यहां पर मैंने आप लोगों को पहले भी बहुत बार बताया है कि जो यह होता है इसी याद करने का सबसे जो अच्छा तरीका है वो यह है कि आप लोग इसे राइटर के साथ में ही बार- 52 केजी वेट इस तरह से मैंने याद कर लिया था इसे 52 केजी वेट तो आप लोग इसी तरह से याद कर सकते हैं तो आप लोगों को याद रहेगा कि 1952 में इनका जन्म हुआ था अब आते हैं और बात करते हैं सुटेबल बॉई के बार में तो जब हम किसी वोग को पढ़ते हैं तो उस वोग में हम क्या क्या चीज़े हमें स्टॉडी करनी होती है एक तो जो सबसे इंबॉर्डिंग है जो कोशियन पूछा जाता है वो पूछा जाता आपका कैरेक्टर स अगर आपको कैरेक्टर याद है तो आपको डैफिनिटली उस वोग में आप एक या दो नंबर गेंड कर सकते हैं दूसरा होता है उसका पॉब्लिकेशन डेट और तीसरा होता है उसकी थीम थीम से भी कुछ कुछ पूछे जाते हैं और कुछ इवेंट से कुछन पूछे ज सब्सक्राइब तो यह क्या थे अपने आप में एक और यहां पर क्या है चार फैमिलीज के बारे में चार एलीट फैमिलीज के बारे में क्या किया गया है डिस्किशन किया गया है या हम कहें कि जो स्टोरी है जो सागा है वो चार एलीट फैमिली के बारे में हैं उनके सिचुईशन के बारे में हैं तो हमें इसमें सटाया एन रोमेंस भी देखने को मिलेगा और क्रिटिक्स ने इसे कहीं न कहीं प्रेज किया है सेट रिषीव एन एक सिटिंग ले रियर वन वन मिलियन डॉला एडवांस उन्हें वन पॉइंट वन मिलियन डॉला एडवांस इस वर को लिखने के लिए मिल गया था तो कितना आप लोग देख सकते हैं कि कितना इंपोर्ड़न यह वर्क था और इसे 1400 पिजिस में क्या किया तो यहां पर भी आपनों को एक कुशिन यहां से बनता है कि जो विक्रम सेट का वर्क है वो किस राइटर की वर्क से कंपेर किया जाता है तो इसे कंपेर किया जाता है आपका जॉर्ज एयर्ट के मिडल मार्च से जो के पब्लिश हुआ था 1871 में असुटिबल बॉइस थीम इंक्लूट्स दी पॉलिटिकल इन पर्सनल प्रेजिटिस और फोगिवनेस कंफिलिक्ट अमिडिस्ट शूशल ग्रॉप्स और फैमिलीज चेंजिंग रियर रिशिल नॉम्स अनेक्स्पेक्टट वाइलेंस एंट इंटर जेनरेशनल कनेक्टेडने इस सारी चीजे इस वर्क की थीम है और आप लोगों को आगे जब स्टोरी हमें से पढ़ेंगे तो आप लोगों को यह सारी चीजे समझ में आएंगी नॉमले सेट इन अर्ली नाइटीन फिप्टीज और जो इसका बेक्ग्राउंड है जब इसको सेट किया गया है इस वर्क इस वर्क पाकिस्तान बिइंग इस्टाबलेश तो यह जो टाइम था यह एक इवेंट फुल टाइम था और काफी सारी चीजे यहां पर हुई थी और इसमें एक इंपोर्टेंट जो है वो था हिंदू-मुस्लिम कंफ्लिक्ट जो कि इसके बैक्राउंड में आप लोगों को देखने को मिलेगा तो जो प्लेस है इसका यहां से कुश्चन पूछा जाता है कि जो सुटेबल बॉय है यह विक्रम सेट ने कौन सी जगह पर कौन से इमेजनेरी और फिक्शनल टाउन में इसको सेट किया था तो था आपका ब्रहंपूर ब्रहंपूर इन इंडिया सुटे उनमatore कहानिय कितने मन्थ की होती है तो पहली आपके महराद मेरास कबशूर और चथा flight of 19 years old लता महरा तो यहां पर महरा फैमली की एक लड़की है जो जिसका नाम है लता और उसी की लाइफ की जो प्राब्लम्स है उसी पर यह स्टोरी क्या करती है रिवाल्ब करती है अ टैलेंटेट इस्टूरिन आट दे लोकल ब्रंपर युनिवरसिटी कोई क्या है लोकल ब्र अट दस डिफाई दी पॉसलिव ऑस्ट्रिसाइज हर सेल्फ रम हर स्टर्न वैल्दी हिंदु मदर मिस्स रूपा महरा तो यहां पर पूरी जो कहानी है उलता की मैरेज की है उस वह प्यार करती है एक कभीर दुरानी को जो की मुस्लिम फैमिली से बिलॉग करता है और अगर अरेंज्ट मैरेज इस अब बिलॉग जो करता है उसे भी पता है कि कई जैनरेशन से डिजन आफ जैनरेशन से इंडिया में जो है अरेंज्ट मैरेज का ही चलन है यह एक नौम है इंडिया में लेकिन अब वो सोचती है कि वो अपना अपना हस्मेंट खुद से चूज कर सकती है लता रेसेंट्ली सो हर सिस्टर सविता मैरी एन अप एंड कमिंग प्रोफिसर एट लोकल यूनिवर्सिटी उसने देखा है कि लता ने देखा है कि उसकी जो सिस्टर है सविता तो आपको दो तीन कैरेक्टर अभी तक पता चल गए होंगे लता रूपा उसकी सिस्टर आ गई है सविता और कबीर तो यहां पर देखती है कि कविता की क्या हुई है शादी हुई है एक अपन कमिंग प्रोफिसर से and his name is प्रान कपूर उसका न सविता और लता की तो सविता की शादी हो गई है प्रान कपूर से तो उसने इस से ब्लेस किया है इस शादी से तो क्ल larvae जानती है कि व forced into a marriage without ever getting to know one another लता को इस marriage पर क्या है a doubt है और वो सोचती है कि क्या ये सच में खुश होंगे क्योंकि उनकी जो शादी हुई है वो बिना एक दूसरे को जाने हुई है means जैसा कि arranged marriage में होता है she knows that कबीर the Muslim man she loves isn't a suitable boy जो कबीर है वो उसके लिए क्या नहीं है suitable boy नहीं है पहला तो वो Muslim है और दूसरा वो एक इस तरह से जो की रूपा जो है लता की मदर जो उसके नौम से उसमें फिट नहीं बैठता है according to her mother and that the two will never be allowed to wed still she can't stop feeling a great passion for कबीर वो जानती है कि उसको शादी के लिए अलाव नहीं किया जाएगा लेकिन वो फिर भी पैशनेट है कबीर के परती he is incredibly handsome and kind and he has inherited great intelligence from his father who is highly accomplished if socially graceless mathematician at the university वो क्या है उसके जो father है वो mathematician है और जो कबीर है वो दिखने में handsome है और kind भी है now you will see the story going better still कबीर is also a star on university cricket team तो जो कबीर है वो क्या है अपनी cricket team का star भी है कि उनिवर्सिटी में जिसमें की लता पड़ती है लता ओल्ड ब्रदर अरून is married to meenakshi the daughter of a prosperous muslim family उसकी जो शादी हो जाती है अरून की वो किस्से हो जाती है मीनाक्षी से हो जाती है मीनाक्षी किस्से है एक muslim family से belong करती है but Lata is also to aware that she is not afforded the same privileges as a man for a woman to choose to marry across religious line is unprecedented अब जो privilege है वो men के लिए अलग तरह से है और women के लिए या girls के लिए अलग तरीके से है boys क्या कर सकते हैं muslim family में शादी कर सकते हैं लेकिन girls के लिए यह allowed नहीं था one day one of Rupa's spies reports to her that Kabir and Lata have been walking around Brahmapur University in public तो Rupa के जो जो Lata है उसकी mother के जो spies होते हैं वो क्या करते हैं जाके बता देते हैं उसे कि Kabir और Lata क्या कर रहे घूम रहे थी University में रूपा is scandalized at this news if word got out that her daughter consorted with Muslims no prominent Hindu family would want to talk with her अब क्या है कि वो थोड़ा इस बात से डर जाती है जैसा कि usually होता है मदर के लिए एक important चीज है कि उसकी जो बेटी है उसके शादी कहीं prominent family में हो तो वो इस बात से डर जाती scandalize हो जाती है कि अगर यह बात पता चल गए कि उसके बेटी का relation किसी Muslim से है तो prominent Hindu family क्या नहीं करेगी उससे बात तक नहीं करेगे तो कि लता अवे यहां पर जो लता है लता को दूर रखने के लिए कभीर से दूर रखने के लिए रूपा क्या करते एक प्लान करती है कलकता के लिए और वो काफी दूर है ब्रह्मपूर से इन कलकता रूपा महरा सेट्स हर डॉटर अप विद वैरियस हिंदू बोईस हों शी दीम्स वर्दी आउप दिया कास्ट रूपा महरा क्या करती है अपनी बेटी है उसके लिए बहुत सारे बोईस को या हिंदू बोईस को लेकर आती हैं और जिनको समझती है कि कास्ट के हिसाब से वह बेस्ट हैं बट और अफ आल दी बोईस लटास मदर डिक्स अप आर एपसलूट डर्स वन हैस बीन सो कंडिशन बाइब बिटिश इंपरियलिज्म आप यहां पर लटा लटा की जो अगर हम देखें कि लटा के लिए जो भी वहां पर बोईस आ रहे हैं लटा की मदर जिनको भी लेकर आती हैं वो क्या हैं लटा को सिटिबल नहीं लगते हैं अनदर है सच टाइनी आइज उसमें क्या हो रहा है कि एक जो लड़का है जो नेक्स आता है उसकी आँखे बहुत छोटी हैं and such bad terrible manners that लटा hardly considers him to be civilized human और यहां पर जो है लटा जब उसे देखती है तो उसे यहां तक कि उसे वो civilized human भी नहीं मानती है तो कहने का मतला यह है कि जो भी हिंदु बोईस लेके उसकी मदर आती है उसे पसंद नहीं आ रहा होते हैं not all of them are awful Amit Chatterjee उनमें से एक आता है Amit Chatterjee a well-known poet and writer वो क्या है एक poet or writer है gets along with well with the worldly and cultured Lata but is probably gay लेकिन वो क्या होता है वो उसे पसंद आता है लता को but he is again Rupa would love it if Lata married Amit और रूपा को लगता है कि means वो चाहती है she wants Lata to marry Amit कि Lata की जो शादी है वो किस से हो जाए Amit से हो जाए His father is a prominent judge and his mother is a polished socialite और वो क्या है कि उसके जो parents है वो कापी अच्छी post पर है जो father है वो judge है और जो mother है वो polished socialite है Lata is also set up with Harish a Hindu man who really likes her and whom she deems to be tolerable but slightly boring अब जो Harish है उसे Lata भी क्या करती है पसंद करती है और लेकिन वो उसे boring मानती है he owns a thriving shoe company उसकी जो company है वो एक shoe company है और कापी successful है in the background of Lata's marital decision is foreground of rest of the world politics और जो Lata का marriage का story चल रही है उसके background में कुछ political issues भी चल रहे होते है there is great controversy throughout the country when a mosque is to be built near Hindu holy site Hindu holy site के सामने एक masjid बनाए जा रही है और यह बहुत बड़ी क्या हो गई है controversy कर दी गई है या controversy बन गई है after several rights the project is abundant जब बहुत सारे rights होते हैं दंगे होते हैं और उस project को क्या कर दिया जाते हैं वेरियस family members are also caught up in different political happenings including the moment of equal rights तो जो background political चीज़े चल रही है और कौन कौन सी चीज़े चल रही है equal rights for untouchable untouchable के लिए equal rights country-wide protest for academic freedom academic freedom के लिए क्या है country-wide protest चल रही है and the ending of the जमिदार system जमिदार system का and end करने के लिए protest चल रही है a system that favored Indian aristocrats within the Kapoor family the main conflict is that the youngest son Maan Kapoor अब जो Kapoor family है उसमें जो सबसे बड़ा conflict है वो यह हो गया है कि जो Maan Kapoor है has fallen in love with an infamous prostitute named Sida by वो एक prostitute है Sida by उससे क्या करना शुरू पर देता है उससे उसे प्यार हो जाता है as the saga concludes Lata Mehera finally makes a decision और जो लता मेहरा है वो finally अपना decision बना लेती है and she will not marry Kabir वो क्या कर लेती है reject कर लेती है उससे शादी नहीं करती है instead she marries another suitable boy वो एक suitable boy से शादी करती है someone who is good enough but not someone she is in love with Harish तो Harish को क्या कर लेती है select कर लेती है तो यहां पर आप लोगों ने देखा कि हमने character कर लिए है story कर लिए है publication dates कर लिए है कुछ events जो है आपके दिमाग में set हो चुपया होंगे तो अगर आपको यह पसंद आया वीडियो तो like जरूर कीजिएगा share जरूर कीजिएगा और कल मिलते हम एक नए story के साथ and equal music और यह ज जो सीरीज चल रही है continuous चल रही है पिछले भी मैंने चार से छे वर्क अभी recently upload किया है उन्हें देखिए और अपने English को English literature को थोड़ी सी धार दीजिए हम nearly 500 वर्क की बारे में पढ़ेंगे तो अगर आपको यह सीरीज पसंद आती है तो definitely इसे share कीजिए और like जरूर कीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक goodbye, take care, see you in the next video